कल की बात कल गई कल पे खाग डालिए आज को सवारिये सुभे नो की वास्ते इसमें चाहिए बढ़िया भोजन ऊपर कपड़ा और स्वास के लिए दबा तब राम राम कहेंगे नहीं तो भुखे भजन ने गो पाला लैला यापन कंठी माला इता हो रामायर हो कुरान हो बाइबील हो पीर हो पैगंबर हो कबीर हो राम हो कृष्ण हो जितने महापुरूस हैं सबका सार यहीं कि सबसे बड़ा धर्म है तो माना उता है नमस्कार में मलीक इम्रान आप देख रहे हैं लाइब यूपी निउस टॉन्टीफोर इस समयम समाजवादी पारिटी कार्याले के बाहर मौजूद हैं हमारे साथ बात करने के लिए एक पीडित हैं जिनकी जमीन बीजेपी के नेता ने हड़प लिया है मु कुणित्री ओगी का साथ कि जनता के और अन्याय नहीं होना चाहिए लेकिन उसके बाद बीजेपी के नेता ही उनके उपर अन्याय करा यह मैं side मैं तैसील पर दील अनंत कशी आया हूं सींया हम का मेरे साथ यह हुवा है कि मैंने 2017 में मैंने एक राम सिंग सैनी है बीज़ेपी नेता उनसे मैंने डेट लाग रूप भी आज पर लिया था और उन्होंने बुर्स बोले डेट लाग रूप मैं तो मैं इसलिए देरा हूं कि आप पहले एग्रिमेंट करा हुए मैंने किसी जमीन का जो मैं इसका पैसे तुबारे खाते में ट्रांस बोलतों मेरे यह एक राइग्रिमेंट इन्होंने सब्सक्राइब और तेरा बार में और तीन वार में गोरगपुर पर चला लेक्वरी कोई सुनवाई नहीं हुए आज तक भी और मैं आज बहुत परेशान हूं जो कि माज यहाज स सब्सक्राइब तो यह सब्सक्राइब तो यह सब्सक्राइब नहीं है और तुम जाएं यहां से तो साब मेरे साथ जो है यह जो अन्याए होया है नया होना चाहिए मुझे अप समाजवादी पार्टी कारें लेके बाहर मौझूद हो तो अखले स्यादों जीसे आप क्या कहना चाहते हैं जी मैं मानिया पूर मुख्य मंत्रिया खिलिए श्यादव जीसे कहना चाहता हूं कि मेरी बात को जो है मीडिया के साब जरिये सारे हिंदूस्तान में पहुंचाएं और मेरी जो मदद उनसे हो सके वो मेरे बारे में जो मदद करें मैं उनसे यही आजबसन लेकर कि इनके यहां पर आया हूं मैं करें लिए बर रहे तो मजबूत दिल के हैं और इनमें संघर्स है को जहर त्याक करके यहां पहुंच गए है ऐसे कितने लोग उत्पिलन की सिकार हो गए है यह ढोंगी सरकार केवल छलावा दे करके राम के नाम पे और सबका साथ सबका विकास करके एक बुल्डोजर की प्रकिती डाल दी है जो अंग्रेजों से जादा भायावन हो चुका ह कि इनका इनसे आप पूछिए आज बुल्डोजर का नाम लेंकि माफीयों को पुल्डोजर यह माफिया है है जब तुम्हारी पाय्टी में मूह माफिया है तो इस पर कारवाई क्यूंग करते और इस ने मेरे उस प्लॉट में दो मंजला मसकान बना दिया इसने में मं उस प मुखमंत्री जी कहते हैं कि एक तरफ की भूमाफिया तो उतर परदेश चोड़ेंगे उतर परदेश नहीं छोड़ेंगे भूमाफियाओं को तो सरकात सनर्चर दे रही है गरीबों को उपर चला करके उसको एक वायरस बना के केवल 24 में जैसे सामने एलक्सन है उसको ओट लेने के लिए फ्रेकरिया है कि और कोई सवाल करना पाए महंगाई कितनी है बेरोजगारी कितनी है अत्याचार कितना फैल ला है नौजवानों को नौकरी मिली की नहीं मिली गए सलेंडर कितना है सरसो तेल कितना है टमाटर कितना लेसुन कितना है चीन में चीन सीम तो भूलडोजर माफिया उनके बगल में बैठे हैं माफिया के लोग के यह कोई जा नहीं सकता एक तासिलदार नहीं जाएगा गरीब के घर घेर लेंगे इस सरकार में गरीबों का जीना बड़ा दूरलब हो गया है ये 24 का चुनावी इसी पे लड़ा जाएगा ये लोग वाइरस पैदा कर रहे हैं हम लोग समिधान बचाने के लिए लोग तंद बचाने के लिए कि याज जिस तरह से आज बुल्डोजर चल लहा है इसी तरह से इनके वाइरस से नवजवानों को गुलाम ना बनाया जाए केवल रासन के नाम पे गुलाम बनाने लाचारी के बात करने के बाद ये गुलाम बना देंगे और हमारे सामने हमारे नवजवानों को मारेंगे और रोने भी नहीं देंगे ये गुलामी बचाने का ये अंग्रेजों से बड़ा अत्याचार भारती जनता पार्टी की सरकार में इस देश में हो रहा है उदारन देख लिजिए राष्टी महिला पालमान घीची जा रही है ये कहने के बाद ये फायार हो जा रहा है दूसरे गरीब के उपर अब वो उनके हैं मुकदमा दर्ज होने के बाद इतनी जाच करने के बाद उनको भरी कर दिया जाता है मरीपुर जल लहा है अगर कोई बोल दिया तो उसके उपर बुल्डोजर चल जा रहा है या फायार हो जा रहा ये इनको सत्ता चाहिए जिस तरह से सत्ता इनको मिलनी है वो इनको चाहिए हर हाल में चाहिए राम के नाम पे ठखना हो गंगा के नाम पे ठखना हो ब्रामर के नाम पे ठखना हो हिंदू-मुसल्मान की बात करना हो अगड़े पिछड़े की बात करना हो संसत की मर्यादा यही तार-टार करते हैं, दूसरे के उपर के वाल आरोप लगाते हैं, यह देश दंगा जमनी तहजी भी देश है राम के नाम पे कहां ठगी भी जेपिन अच्छा कहां नहीं ठगी आज भी ठगने जा रहे हैं ये बता दिजे हम भी मंदिर में जाते हैं हम मंदिर के हम भी पूजा करते हैं हम राम को मानते हैं ये बताइए जो राम लला का जन्म भूम है संत से महांत से बड़ा कोई है उनके मार्केटिंग नहीं होगी आज होटल खाली करवा दिया गया राम राम करेंगे जैसे राम करके कैमरा सामने गोली मार दिया गया क्या हुआ पता चला कहीं हाई कोट में मारो जैसे राम बोलो किसी के मुहला जला दो जैसे राम बोल दो जांच नहीं होगी राम नाम पे बोले ह रामराज लाएंगे यही रामराज है कि केवल पूजी पतियों को सुरच्छा दिया जाए गरीबों जन्मानस का कोई अगर यादों भी पीडी थे चला जाए करें यह तो यादों है इसको नहीं कि यह रामराज है तो यह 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 रामराज का दूर्पयोग हुआ कि नहीं नहीं तो राम नाम पे ठाका नहीं हुद हुआ क्या अरे यह देश संभीधान से चलेगा पाबा भी मरावामेट कर साम ने जो लिखा है अपनी आवाज नहीं उठा सकते अगर चले जाए पताशिल में तासील से लेकर जातियां पूछी जा रही है वोड़ाइन सकते यह आन वोट खतम कर देंगे यह संविधान कहा है हमको संविधान राइट दिया है संविधान तो यह भी राइट दिया है कि विपच अपनी आवाज उठाए आप देख लिए पूरे देश के पालियामेंट के बीच में केवल यह कोश्चन विपच ने कर दिया कि यह दो लड़के वक्त दे दे यह तना ही कहना उनको निलंवित कर देना है यह समिधान है यह लोग तंत्र है यह अब भीपच काज नहीं है कि सवाल हो सकता है क्योंकि यह बोलेंगे कि वह वह बेरोजगार थे अब इस पे बोलेंगे उन्होंने कहा था दो करोण नवकरी देंके सामने 24 का च तो रामन भी ते रूप उपर से धारा धारन किया भगवां। अवर हर्व्यों, भर्व्यों करते करते पहुंच गया सिता माता के पास। अवर्ण कर लिया, जैब हर्ण किया मैं रामन हो, तुम चलो मेरे साथ। तो जब इन सरकार बन जाती तो कहते हैं तुम कौन हो यादो अब बहुत गुंड़ाई किये थे समाझ तुम मुसलिब हो तुम पिछड़े हो इनके सान के पीछे आरियसस है वो संभिधान बदल के मनुई समिर्ती लागू करना चाहती है अब जिस दिन आ जाएगी जुन पैब की और यहा जातीकिव मुली है और यह आजादी फिर हमारे साबने बोल यह जो बोल रहे हैं की बोल को बंग करने का किया व्धारत जन्ता पार्टी ने आम पने यूज्छ किया है तो क्या बीजेपी पारिस अ रावल के मांडिद से चले हमा क्ट क्या था हम स्वास की बात करें में काम करें रामर की राम राज में में दूध मिला ऑप बाबाव राज में दारू मिले कि जूम जूम के प्यू यह है रामार में यह लिका है रामार जहां जाता था पूरा खाली हो जाता था वो आसुरी प्रविती का का राम तो मर्यादी थे समाजवादी थे वो सब को सिवरी को कले लगाए केवट को कले लगाए सब का उधार करते हुए गए राम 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 तो एक धोबी के कहने से माता सीता को बनवास में कर दिए आप राम के पच्चिन्यों पे हैं देश की जनता बहुत कर रहे कि इबियम से मत चुनाओ करो आप अमेरिका की अमेरिका के तुलना कर रहे हैं तो अमेरिका कर रहे हैं अमेरिका हम बनाएंगे या अमेरिका सुलना कर रहे है अमेरिका बिलेट पेपर सो रहा जनता मांग कर रही है आप एक कहने से कर दीजिए बिलेट पेपर पे चुनाओं नहीं करवाएंगे चुनाओं हार जीत के बाद आप लोग इबियम पे चले आदे ने आप मैं ये कराऊ वो जो भी जैसे करवावें उनके अधिकार है ढोल उन यंदिर में क्यों ताला लग गया महजीद में क्यों लग गया राम सबसे बड़े इस विरदे में रहते हैं ए तैंतिसकरोड देउता इसमें बास करते हैं आप इसमें क्या है एक टंकी है जो कभी भरती नहीं पेट इसमें चाहिए बढया भोजन ऊपर कपड़ा और स्वास के लिए दबा तब राम राम कहेंगे नहीं तो भूके भजनने गो पाला लाया आपन कंठी माला जब गरीब जन्मानास तरपेगा किसी मुसल्मान के भी घर जाके भूखा जाकर खा लेगा तो आपका हिंदू तो आपका रामराज कहा जाएगा ये ढूंग बंद करो देश को संबिधान से चलाओ देश 200 साल बाद बोलने की याजादी मिली थी हमारे पुरणियों ने अपने प्राणों की हाउती दे करके ये तो अंग्रेजों से ज़्यादा अत्याचार कर रहे हैं इनके कितना बोला जाया आप बताईए ये ठंगने का काम कहा ना कही ना कहा ना कहा सबसे बड़ा बरस्टा रहे बैक्सीन कब लगी को ना में करोना में लगी कि सब कुछ लासोस बह गई चली गई कवा कुटा नोच के खाए करकार को इससे पहले थोड़ी में पता था कि कुरोना आ रहा है तो पश्चिम बंगाल में वह दीदी वह दीदी हो रहा था बंद क कर दिए आप यह बताएं महामारी के नहीं महामारी कहीं भी आ सकती लेकिन सरकार की जिम्मेदारी है कि आप क्या सुबधा देते हैं कि आप उस पर कारवाई करते हैं क्या किदम आपका उठा आप ने जो कहा अगर दो सबसे बड़ा भर अश्चा चार भारती जनता पार्ट जितना काम किया था जितना वाधा किया था उस पर चुनाओ आप लड़ दो аट हजार भरतिया निकलने वाली है पुलिस में वह निकलेगी और निकलने वाली है ने 47 में क्या होने वाला है आज का पता नहीं है कल की बात हो रही है अरे आज को समारिये सुभह नौ के वास्ते कल को छोड़िये कल की बात कल गई कल पे खाक डालिये आज को समारिये सुभह नौ के वास्ते आज की बात करिए यह तो साथ हजार निकलने वाली अब चुनावा आ गया निकलना तो मेरे काने का मतलब आम जनता यह तो यह से बुल्डोजर के पीडित हैं कि जो अपने उपर लिखा करके घूम रहे हैं कितने हैं कि इनके आखों में आसू चल गया कितने के उपर बुल्ड लेने का काम करते हैं और जो हमारे राष्टी अध्यकले सियादो जी ने पीडिये का नारा दिया है पिछोणों का नारा दिया है इनको न्याय दिलाने के लिए तो ही हम आपके सामने कह रहे हैं जनता देख रही है कि इनको इनको न्याय मिले और यह इसी नीती सडियंतकारी नीतियों को 24 में भाजपा के खिलाप ओड दे करके समाजवादी पार्टी के नेता अकली सयादों को परधान मंतरी बनाने का काम करें तो यह इसे लोगों को बहुत बढ़ा भला होगा यह तो हमांम कर रहे हैं हमेशा कर रहे हैं क्योंकि अकली सयादों जी का काम बोलता है बनाने का तरीका वो ठीक है मारो गुल्डो जासे कालोनी खाली हो है उसको नोटीस दो अगर जाता है घर आ जाता है तो सड़क के बदले आप उनको कहीं कालोनी बसा दो बसाने के पास क्या कमी है जब आप राम राज में हैं तो राम राज का यहीं मामला है कि मारो बुल्डो जास चला दो अरे पहले उनको बसाओ बुल्डो जो चलाओ चाहे वहाँ जो तालाब बना दो उसका आप विकास करो ने काम करो लेकिन सिस्ट्रम से करो तो यहां सिस्ट्रम नहीं आए आ गया मन में जब चल गया था ठोक दो बोल दो रोक दो आपकी बात जब यह करें अभी आप आपने नहीं करनें यह हमेशा वायरस की बात करते हैं जूट की बात करते हैं आप भी नौन हैं यह नौन अगनी बीर की ओजना निकालिके चार साल में बरबात कर रहे हैं सेनव прошлय सेनव प्रमउख का बयान आपके सामने आया होगा ये देश के सुरच्छा का सवाल है देश की एकता का सवाल है आप राज करो आपका स्वागत है लेकिन नफरत मत बो बीज मत बो आने वाली पिर्णियां गुलाम ना हो क्योंकि जाना है एक दिन ये जीवन पानी का बुल्ला है राम के पचिन्नों चलने वाला हर सुआसा पैदा इनका अगर नफरत ना पैदा करें तो यह कोट इनका एक इस्टेडिम देख लिजे चाहिए करनाटक के चुनाव से लेकर कहीं भी देख लिए बिना नफरत की इनकी बोलने हमारा ने तक अगर मांगता है कि हमने लेप्टाप दिया है आप हमको वोट दो अकले कर देंगे कितना दाम था आप एक कनेक्शन दे रहे उसका कनेक्शन भरा रहा गया किसान भरवा नहीं पा रहा है दिपावली बीद गई ने अजो द्या में लांखो दिया जला गाओं में देखिए दिपावली फिकी पड़ गई गरीबी के कारण तियल नहीं मिल पाया देखाने के लिए कुछ और है और करने के लिए कुछ और है गरीबी गाँ में आप देखिए जिसके मा को कैंसर है नवजवान है नवकरी मिली नहीं और सिच्छा केवल धर्म का वाइरस चड़ गया और वोड दिया भाजपा को आज गरीबी की मार कर रहा है और जहां जा रहा एकाम के लिए ठोकर मिल रहा है तो इसलिए मानवता जब सार होगी क्योंकि गीता में गीता हो, रामायर हो, कुरान हो, बायबील हो पीर हो, पैगंबर हो, कबीर हो राम हो, कृष्ण हो जितने महापुरूस हैं सब का सार यही की सबसे बड़ा धर्म है तो मानावता है मानावता इंसानियत सबसे बड़ा धर्म है अब मानावता इंसानियत को जिसने तोड़ दिया तो किसी धर्म का नहीं है ये धर्म के यार में खेल जादा दिन तक नहीं चलने वाला है मैं आपके माध्यम से यह कहना चाहता हूँ आए नवजवानों कमर कसलो संविधान बचाने के लिए लोकतंत्र बचाने के लिए आने वाले 24 में एक एक वोट डाल करके उत्तर प्रदेश से जो भारती जनता पार्टी का रास्ता उसको ब्लाक कर दो आपका नेता दिल्ली में आप 973? सब्सक्राइब तो मैं तो यही चाहरा हूँ इस भूमाभबा के साथ जयसे औरों के साथ हुआ है बैसा इस भूमाभबा के साथ भी खैलतें很好 करवाई होनी चाहिए जैसा कि सुना आपने हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद थे इनका साब कहना है कि जो इनकी जमीने हडप ली गई है इनको न्याय मिले ये समाजवादी पाल्टी कार्याले के बाहर खड़े हुए है और न्याय की गुहार लगा रहे हैं वीडियो ज झाल्टी